दोस्तों, अगर आपके बच्चे भी आपसे खाने के लिए कुछ नया बनाने की जिद करते हैं या अक्सर बाहर खाने की डिमांड करते हैं तो उन्हें खुश करने और कुछ हेल्दी खिलाने के लिए घर पर बनाएँ इटालियन ब्रुस्केता। मैंने यहाँ गलत प्रोनाउंस नहीं किया, इटालियंस इसे ब्रुस्केता ही कहते हैं और इंडिया में कहा जाता है ब्रुशेटा। तो हम तो यहाँ वही बोलेंगे जो हमारी देसी भाषा में बोला जाता है, यानी ब्रुशेटा। ये स्वाद में होता है बहुत ही क्रिस्पी और स्पाइसी। चलिए मिलकर इसे बनाते हैं। Hi friends, welcome to food का रूट। ब्रुशेटा बनाने के लिए मैंने ली है सब फुट लॉन्ग ब्रेड। इसे loaf bread भी कहा जाता है। आप चाहें तो कोई भी ब्रेड इस्तेमाल कर सकती हैं। बाजार में ये loaf bread आसानी से मिल जाती है। काफ़ी डिफरेंट फ्लेवर्स में ये ब्रेड मौजूद है। अब हमें इस ब्रेड को स्लाइस करना है। हम यहाँ ब्रेड को सीधा नहीं बल्कि कुछ तिरछा स्लाइस करेंगे ताकि उस पर टॉपिंग लगाना आसान हो। देखिए, मैंने एक loaf bread से काटे हैं करीब 9 से 10 पीस। अब अपनी इस ब्रेड के पीसेस को अवन या फिर पैन पर अच्छे से टोस्ट कर लेंगे। जब तक हमारी ब्रेड अवन में है तब तक बना लेते हैं ब्रुशेटा की टॉपिंग। इसके लिए मैंने ली है 10 से 12 कलियां लहसुन की। लहसुन को एकदम बारीक चॉप कर लेंगे। यहाँ मैंने लहसुन को एकदम बारीक चॉप कर लिया है, बिल्कुल अच्छे से। अब मशरूम टॉपिंग के लिए मैंने लिया है एक पैकेट मशरूम का, वही जो 200 ग्राम का आता है। मशरूम को मैंने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। इसके बाद मैंने मशरूम को भी अच्छे से चॉप कर लिया छोटे-छोटे टुकड़ों में। दोस्तों, बटर और चीज़ के साथ मशरूम की टॉपिंग खाने में बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको मशरूम पसंद नहीं तो आप मशरूम की जगह पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मशरूम को अच्छे से काटने के बाद मैंने यहाँ लिए हैं करीब 200 ग्राम Cherry tomatoes. Cherry tomatoes का टेस्ट नॉर्मल टमाटो से कुछ अलग होता है। ये थोड़े ज़्यादा खट्टे और मीठे होते हैं। इन्हें भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। अब इन चेरी टमाटोज को बीच में से काट कर दो पीस कर लेंगे। कुछ टमाटोज को मैंने यहाँ काट लिया और कुछ को ऐसे ही साबुत रहने दिया। दोस्तों, चेरी टमाटोज की खटास ब्रुशेटा में बहुत अच्छी लगती है। अब हमारे टमाटोज तैयार हैं। अब बारी है काटने की प्याज। मैंने यहाँ लिया है एक प्याज और उसे भी हम बारीक चॉप कर लेंगे। अब गैस को ऑन करके मीडियम पर रखेंगे और एक पैन को गर्म होने रख देंगे। अब डालेंगे एक चम्मच Olive Oil या फिर अपना नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल और साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा बटर, ये आपके अपने टेस्ट पर है।
जब Butter गर्म हो जाए तो डालेंगे फाइनली चॉप किया हुआ गार्लिक और इसे कर लेंगे अच्छे से सौते। एक मिनट फ्राई करने के बाद डालेंगे Chili Flakes और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Butter में गार्लिक और Chili Flakes की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को Butter में कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसे करीब एक मिनट तक फ्राई करेंगे। जब प्याज हल्का सा ट्रांसक्लूसेंट हो जाए तो ऊपर से डालेंगे चॉप किए हुए मशरूम्स। दोस्तों, मशरूम का पानी सुखाने के लिए मैंने ऐड किया स्वाद अनुसार नमक। हमें मशरूम को तब तक पकाना है जब तक कि उसका पूरा पानी सूख ना जाए। जब मशरूम का पानी सूख जाए तो ऊपर से डालेंगे चॉप किए हुए चेरी टमाटोज। इन्हें कर लेंगे अच्छे से मिक्स और डालेंगे एक चम्मच Oregano सीजनिंग और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। सब चीज़ों को करीब तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। जब सब चीज़ें अच्छे से भून जाएँ तो ऊपर से डालेंगे अपना देसी बारीक कटा हरा धनिया। इटालियंस धनिया डालते नहीं, लेकिन हमें तो हर चीज़ के ऊपर धनिया डालने की आदत है। इससे फ्लेवर जो बढ़ जाता है। टमाटोज का फ्लेवर बाहर निकालने के लिए उसे मैंने थोड़ा मैश कर लिया। गैस को कर देंगे ऑफ और अपने मशरूम टमाटो मिक्स को थोड़ा ठंडा कर लेंगे। देखिए, हमारी ब्रेड भी अच्छे से टोस्ट हो गई है, ऊपर से ब्राउन कलर आ चुका है। अब ब्रेड के ऊपर लगाएँगे चीज़। मैंने यहाँ लिया है चेदार और मोज़रेला चीज़ का मिक्स। आप चाहें तो कोई भी चीज़ यूज़ कर सकती हैं, चाहे वो चीज़ क्यूब्स हो या चीज़ स्लाइस। ब्रेड के ऊपर चीज़ लगाने के बाद इसके ऊपर लगाएँगे मशरूम और टमाटो की टॉपिंग। अपनी टॉपिंग को चीज़ के ऊपर अच्छे से सेट कर दें। टमाटर थोड़ा इधर-उधर गिरेंगे, लेकिन उन्हें अच्छे से ब्रेड के ऊपर एडजस्ट कर लें। अब अपने Bruschetta को अवन में करीब तीन से चार मिनट या चीज़ मेल्ट होने तक बेक कर लेंगे। अगर आपके घर में नहीं है अवन तो एक पैन को धीमी आंच पर गैस पर रखें और ऊपर से अपने Bruschetta को रख लें और इसे ढक्कन लगाकर करीब चार से पाँच मिनट तक गर्म कर लें। दोस्तों, हमारे Bruschetta सर्विंग के लिए तैयार हैं। सर्व करने से पहले Bruschetta के ऊपर डालेंगे मेल्टेड Butter, वो भी अच्छे से। इटालियंस लोग ऊपर से डालते हैं Olive Oil, लेकिन Butter से जो टेस्ट आता है वो Olive Oil में नहीं। तो दोस्तों, तैयार है हमारे यमी Bruschetta. मम्मी के देसी किचन से निकली एक टेस्टी इटालियन डिश, जो है खाने में बेहद टेस्टी, चीजी और विदेश वाली रेसिपी आसान तरीके से। गर्मा गर्म सर्व करें और घर बैठे इटालियन नाश्ते का मजा लें। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगली रेसिपी आने तक जुड़े रहें हमारे साथ। Keep cooking.